Hello guys, welcome to my channel. आज मैं सबकी फेवरेट chocolate cake की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
केक बनाने के लिए मैंने बर्तन लिया है। इसे हम सबसे पहले ग्रीस कर लेंगे। एक चम्मच मैंने refine oil डाल दिया है। इसे हम चारों तरफ अच्छे से हाथों से फैला लेते हैं। ये मैंने फैला लिया है। इसमें थोड़ा सा सूखा मैदा मैं डाल देती हूँ। मेरे पास बटर पेपर नहीं है, आप चाहें तो बटर पेपर भी इसमें लगा सकते हैं। मैंने मैदा चारों तरफ अच्छे से फैला लिया है। केक का बैटर बनाने के लिए ये मैंने बाउल ले लिया है। इसमें हम एक कप refine oil डाल देते हैं। यहाँ पे मैं दो चम्मच घी डाल रही हूँ, जिससे कि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो सिर्फ refine oil में भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक कप पिसी चीनी ले ली है, इसे भी मैंने डाल दिया है। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि चीनी मेल्ट होकर इसमें बबल्स ना आ जाए। अभी ये गाढ़ा है, इसमें चिपक रहा है, चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट नहीं हो पा रही है। तो मैं इसमें एक कप milk ऐड कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने एक कप milk लिया है, यहाँ मैंने इसमें डाल दिया है। इसे हम अब अच्छे से मिला लेंगे। क्रीमी टेक्सचर लाने तक हम इसे फेंटेंगे। इसे मैं 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देती हूँ, बाद में मैं फेंटूँगी इसे, जब तक हम प्रीहीट कर लेते हैं बर्तन को। यहाँ पे मैंने गैस को जला लिया है और एक बर्तन चढ़ा दिया है। इस पे स्टैंड रख देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे प्रीहीट करेंगे। ढक्कन से मैंने इसे ढक दिया है। देखिए 10 मिनट हो गए हैं। इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए इसमें चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब मैं एक चलनी ले लेती हूँ। इसमें हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप मैदा डाला है, एक कप coco powder, एक छोटा चम्मच baking powder, आधे चम्मच से कम थोड़ी सी बेकिंग सोडा। इसे हम चम्मच की सहायता से अच्छे से छान लेंगे। छानना बहुत ही ज़रूरी है, इसमें जितने भी दाने हैं वो सारे हट जाएंगे। यहाँ पे मैंने ये छान लिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अभी गाढ़ा है, इसमें हम milk ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप milk ले लिया है। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे।
देखिए अभी भी ये गाढ़ा है। ये मैंने सभी milk इसमें ऐड कर दिया है और इसे हम फिर से मिलाएंगे। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। हमें इस तरह का बैटर तैयार करना है। कुछ बूंद vanilla essence की डाल देंगे और एक छोटा चम्मच नींबू का रस। यदि vanilla essence नहीं पसंद हो तो आप स्किप कर सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए बैटर हमें इस तरह का रखना है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। जो बर्तन हमने ग्रीस करके रखा था उसमें हम बैटर को डाल लेते हैं। देखिए मैंने सभी बैटर डाल लिया है। इसे हम अच्छे से टेप कर लेंगे। जो प्री हीट होने के लिए रखा था लगभग 10 मिनट हो गए हैं। बेक होने के लिए बैटर को रख देते हैं। इसे अब हम ढक देंगे। 40 से 45 मिनट इसे लो फ्लेम पे बेक होने देंगे। चलिए चेक कर लेते हैं, 25 मिनट हो गए हैं। देखिए अभी चाकू में बैटर लग रहा है, यानी कि ये नहीं पका है। इसे हम
पंद्रह से बीस मिनट और पकने देते हैं।
15 से 20 मिनट हो गए हैं। चलिए फिर से चेक कर लेते हैं। देखिए बैटर चाकू में नहीं लग रहा है, यानी कि हमारा केक परफेक्ट बेक हो चुका है। इसे ढक के 2 मिनट के लिए छोड़ देंगे। गैस को बंद कर लेंगे। 2 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे उतार लेंगे। ये मैंने उतार लिया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। आधा से एक घंटा इसे ठंडा होने के लिए छोड़। चॉकलेट गनाश बनाने के लिए मैंने डेयरी milk लिया है बड़ा वाला। इसे हम तोड़ लेंगे छोटे-छोटे भागों में। ये देखिए मैंने तोड़ लिया है। इसमें हम थोड़ा सा milk ऐड कर लेंगे। गैस को ऑन कर लेंगे और इसे लो फ्लेम पे मेल्ट होने देते हैं। इसे हम चम्मच से इस तरह से चला लेंगे। इसमें उबाल आने लगी है देखिए, और ये अच्छे से मेल्ट हो गई है। चॉकलेट गनाश बन के तैयार है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। ये ठंडा होगा तो और गाढ़ा हो जाएगा। केक ठंडा हो गया है। अब चाकू की सहायता से चारों तरफ इस तरह से घुमा लेंगे।
जिससे कि बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। एक प्लेट को रख देंगे हम और इसे पलट लेंगे और हाथों से अच्छे से टैप कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे। देखिए बहुत ही आसानी से निकल गया है और बहुत ही स्पंजी बना है, देख सकते हैं आप। इस तरफ भी पलट के आपको दिखा देती हूँ कि बहुत ही स्पंजी बना है। देखिए प्रेस करके मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत स्पंजी केक मेरा बना है। चॉकलेट गनाश को भी अच्छी तरह से ठंडी कर लेना है। ये देखिए चॉकलेट गनाश ठंडी हो गई है। अब मैं इसे केक में डाल लेती हूँ और चम्मच से हम फैलाएंगे चारों तरफ। ध्यान रखना है कि चॉकलेट गनाश को हमें गर्म में नहीं डालना है, नहीं तो केक हमारी ख़राब हो जाएगी। टर्न टेबल को घुमाते हुए स्पैचुला के सहारे हम चॉकलेट गनाश को इसमें स्प्रेड करेंगे। ये देखिए अच्छे से मैंने लगा लिया है। काजू के कुछ टुकड़े लिए हैं केक को डेकोरेट करने के लिए, जिससे कि केक हमारा बहुत ही सुंदर दिखेगा। ये मैंने केक में डाल लिया है। डेयरी मिल्क के कुछ टुकड़े लिए हैं, इससे भी हम डेकोरेट कर लेंगे। देखिए केक बहुत ही सुंदर दिख रहा है। खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। देखिए आराम से हम इसे निकाल लेते हैं और अंदर से आप देख सकते हैं कि कितना ही ये सॉफ्ट बना है ये। चलिए इसे मैं प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। इसे मैं कट करके दिखा देती हूँ आपको। देखिए बहुत ही अच्छी इसमें जाली बनी है और बहुत ही सॉफ्ट हमारा केक बना है। एक बार और कट करके दिखा देती हूँ आपको कि केक जो है बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बना है। यदि मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें। धन्यवाद।